Hello dear students और friends, welcome back to Rahul English Study. Dear friends, now we dis now we discuss next six figures of speech today. तो फ्रेंड्स, आज हम फिर next six figures of speech पर डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। पन। पन पन क्या है? Pun, a pun is a a pun is a play upon words. In it words are used in such way such a way that different meaning create humor, humor, admini-, admiration और सरप्राइज। तो फ्रेंड्स, पन क्या होता है? पन शब्दों का खेल होता है। इसमें शब्दों का प्रयोग इस प्रकार किया जाता है कि भिन्न भिन्न अर्थ, हास्य, प्रशंसा और आश्चर्य प्रकट करते हैं, जिससे आश्चर्य उत्पन्न होता है। एग्जाम्पल से समझते हैं फ्रेंड्स, एग्जाम्पल से समझते हैं। एज it is ऐसे मान लीजिए शब्द एक और अर्थ अनेक, तो यहाँ पन कहा जाता है, जिसको हिंदी में श्लेष कहते हैं। और ये पैरोनोमिया, पन मीन्स पैरोनोमेसिया, पैरोनोमेसिया, नोमेसिया। तो फ्रेंड्स एग्जाम्पल से समझते हैं। Is life worth living that depends upon the liver. तो फ्रेंड्स यहाँ इस लाइंस में पन है, pun figures of speech, pun figures of speech है, पन Figure Of Speech है। तो friends, is life worth living, क्या जीवन जीने लायक है? तो फ्रेंड्स यहाँ that depends upon the liver, जो लीवर पर डिपेंड्स करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पन है, पन Figure Of Speech है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, नेक्स्ट है फ्रेंड्स, नेक्स्ट सेंटेंस, वो नेक्स्ट लाइंस देखते हैं। Next example, the person told the section sexton, Person told, the person told the sexton and the sexton to told toll it, sexton toll it well. तो फ्रेंड्स यहाँ क्या है, यहाँ इस, इस लाइन्स में भी, इस लाइन में भी क्या है, पन Figure Of Speech है। Next friends, next an ambassador, ambassador is an honest man who lies ab-, abroad for the good of his country. एक राजदूत एक ईमानदार व्यक्ति होता है जो अपने देश की भलाई के लिए विदेश में रहता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है, ये पन है, ये क्या है, पन है। इसमें इस लाइन में क्या है, पन है। Next friends, next Figure Of Speech पर डिस्कस करते हैं मेटोनिमी। मेटोनिमी, तो in metonymy a thing is called by something associated with it. यानी यहाँ पर लक्षणा अलंकार है, इसको लक्षणा अलंकार कहते हैं, हिंदी में लक्षणा अलंकार। तो फ्रेंड्स किसी पदार्थ के लिए उसका नाम कहा जाता है, यानी मेटोनिमी में, मेटोनिमी में किसी चीज़ को उससे जुड़ी किसी चीज़ से पुकारा जाता है। फॉर एग्जांपल, एग्जांपल से समझते हैं, you must address the chair, you must address the chair, तुम्हें कुर्सी को संबोधित करना चाहिए एज चेयरमैन, अध्यक्ष। कहने का मतलब अध्यक्ष पद को संबोधित करना चाहिए। तो यहाँ कुर्सी, you must address the chair. Next sentence, तो यहाँ फ्रेंड्स क्या है, मेटोनिमी Figure Of Speech है। इसी प्रकार से नेक्स्ट देते हैं, a full purse never lacks friend, एक भरे हुए पर्स में कभी दोस्त की कमी नहीं होती। तो friends suppose rich man, as rich man. Next है थर्ड, थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं friends. The pen is mightier than the sword, कलम तलवार से अधिक शक्तिशाली होती है। तो यहाँ फ्रेंड्स क्या है, यहाँ पर मेटोनिमी Figure Of Speech है। क्यों? क्योंकि किसी चीज़ को उससे जुड़ी हुई चीज़ के से पुकारा जाता है, यानी पेन को तलवार का नाम दिया गया है, तलवार के नाम से पुकारा गया है। इसी प्रकार से फ्रेंड्स फोर्थ देख लेते हैं, आई वाज रीडिंग शेक्सपियर, मैं शेक्सपियर को पढ़ रहा था। तो it means यहाँ शेक्सपियर को कुछ थोड़े पढ़ा जाता है। कहने का मतलब यहाँ पर मेटोनिमी Figure Of Speech है। तो यहाँ पर मेटोनिमी Figure Of Speech है friends. Next figure of speech पर डिस्कस करते हैं। Next friends figure of speech है साइनेकडॉक। साइनेकडॉक, साइनेकडॉक मीन्स उपलक्ष्य अलंकार। इसको उपलक्ष्य अलंकार कहिएगा। उपलक्ष्य अलंकार जिसमें अंश के लिए अथवा अंश के लिए पूर्ण और अथवा पूर्ण के लिए अंश का प्रयोग किया जाता है। In synecdoche part is use to show the whole, जिसमें अंश को पूर्ण के लिए प्रदर्शित किया जाता है, दिखाया जाता है, अथवा पूर्ण को अथवा और अथवा the whole to a part, और होल को अंश के लिए शो किया जाता है, एक्सप्रेस किया जाता है, वहाँ पर साइनेकडॉक Figure Of Speech होता है। अथवा ये समझ लीजिए कि साइनेकडॉक में, सिनेकडॉक में किसी भाग को संपूर्ण या संपूर्ण या संपूर्ण को किसी भाग के, अ, संपूर्ण दिखाने के लिए भाग का उपयोग किया जाता है। यानी कहने का भाव, भाव ये है कि जिसमें अंश के लिए पूर्ण या पूर्ण के लिए अंश का प्रयोग किया जाता है, वहाँ पर क्या होता है, synecdoche Figure Of Speech होता है। एंगा-, एग्जाम्पल से समझते हैं friends. Give us this day our daily bread, as food. तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है, Figure Of Speech synecdoche, synecdoche Figure Of Speech है। नेक्स्ट सेंटेंस में, नेक्स्ट लाइंस में देखते हैं, a fleet of fifty sail left the harbour. पचास पालों का एक बेड़ा बंदरगाह से निकला। और इस नेक्स्ट में थर्ड में देखें तो यहाँ क्या है, थर्ड में all the best brain is in brains in Europe could not solve the problem. Europe के सभी बेहतरीन दिमाग समस्या का समाधान नहीं कर सके। तो फ्रेंड्स यहाँ पर साइनेकडॉक उपलक्ष्य अलंकार है, synecdoche Figure Of Speech है। और इसी प्रकार से a fleet of fifty sail the harbour, नहीं सॉरी, हाँ, give us this day our daily bread, इस दिन हमें हमारी रोजी रोटी दो। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है, synecdoche Figure Of Speech है। Next transferred epi-, epithet, transferred epithet, यहाँ स्थानांतरित विशेषण है। तो ये इन इस Figure Of Speech में इन ट्रांसफर्ड एपिथेट में the epithet is sometimes transferred from a person to a thing. Transferred epithet में एपिथेट को कभी-कभी किसी व्यक्ति से किसी चीज़ में स्थानांतरित किया जाता है। एपि-, इस एपिथेट में यानी ट्रांसफर्ड एपिथेट में एपिथेट को सॉरी कभी-कभी किसी व्यक्ति से किसी चीज़ में स्थानांतरित किया जाता है। For example first the problem sorry the ploughman homeward plods his weary way. हल चलाने वाला होमवर्ड अपने थके हुए रास्ते को हल करता है। तो फ्रेंड्स यहाँ ये transferred epithet Figure Of Speech है। नेक्स्ट फ्रेंड्स देखते हैं, he passed a sleepless night.
वह रातों की नींद हराम कर गया। तो यहाँ क्या है, रातों की नींद हराम कर गया। तो यहाँ क्या किया गया है, यहाँ पर स्थानांतरित किया गया जाता है, किसी चीज़ को किसी चीज़ में स्थानांतरित किया गया है। Next friends, a lackey presented an obsequious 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 cup of coffee. तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है, यहाँ भी ट्रांसफर्ड एपिथेट है, Figure Of Speech है। It means एक कमीने ने काफ़ी का एक प्रभावशाली कप प्रस्तुत किया। एक कमीने ने काफ़ी का एक प्रभावशाली कप प्रस्तुत किया। तो फ्रेंड्स यहाँ ट्रांसफर्ड एपिथेट है, इस Figure Of Speech है। Next friends, next figure of speech पर चलते हैं friends. Litotes, litotes, in litotes a negative expression is made to suggest a strong affirmative sense, sorry. Litotes में एक मजबूत सकारात्मक भावना को एक नकारात्मक सकारात्मक भावना का सुझाव देने के लिए एक सकारात्मक सॉरी एक नकारात्मक अभिव्यक्ति की जाती है। सॉरी, इसको पुनः देखते हैं फ्रेंड्स। इन लैटिटस यानी लैटिटस में एक मजबूत सकारात्मक भावना को एक नकार सॉरी एक मजबूत सकारात्मक भावना का सुझाव देने के लिए एक नगारा नकारात्मक अभिव्यक्ति की जाती है। तो फ्रेंड्स वहाँ पर क्या होता है, वहाँ लिटोटेस Figure Of Speech होता है। कहने का भाव ये है कि यहाँ पर विडंबनापूर्ण विवेचन किया जाता है, जिसको हम संनिषेध अलंकार कहते हैं। संनिषेध, संनिषेध Figure Of Speech कहेंगे, अलंकार कहेंगे, संनिषेध अलंकार। तो फ्रेंड्स वहाँ पर क्या लिटोटेस Figure Of Speech होता है। एग्जाम्पल से समझते हैं। I am a citizen of no mean city, मैं बिना मतलब के लिए के शहर का नागरिक हूँ, मैं बिना मतलब के शहर का नागरिक हूँ। तो यहाँ फ्रेंड्स क्या है, लिटोटेस Figure Of Speech है। नेक्स्ट फ्रेंड्स देखते हैं, you are no fool Magnus, तुम मूर्ख नहीं हो मैग्नस। तो यहाँ इसमें भी क्या है फ्रेंड्स, संशेद Figure Of Speech है, यानी लिटोटेस Figure Of Speech है। Next friends, I am not a little surprised, मैं थोड़ा हैरान नहीं हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स क्या है, इसमें भी यानी विडंबनापूर्ण विवेचन किया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भी क्या है, लिटोटेस Figure Of Speech है, संसेद अलंकार है। Friends next Figure Of Speech पर डिस्कस करते हैं पैराडॉक्स। पैराडॉक्स क्या है फ्रेंड्स? तो paradox, a paradox, a paradox is a statement which looks absurd and contradictory but is well founded. तो फ्रेंड्स पैराडॉक्स ये भी एक प्रकार से विरोधाभास है, इसमें एक प्रकार से विरोधाभास होता है, इसको भी विरोधाभास अलंकार कहा जाता है। A paradox is a statement, paradox एक बयान होता है, बयान है, स्टेटमेंट है, कथन है, जो बेतुका और which looks absurd, जो and contradictory but is well founded, जो बेतुका और विरोधभासी, विरोधाभासी दिखता है लेकिन अच्छी तरह से स्थापित होता है, अर्थात अच्छी तरह से स्थापित है। एग्जाम्पल से समझ सकते हैं friends. For example, the child is the father of man, it means बच्चा मनुष्य का पिता है। तो फ्रेंड्स ये क्या, ये क्या है, पैराडॉक्स Figure Of Speech है। Next, stone walls do not a prison make, कहने का भाव ये है कि पत्थर की दीवारें ना तो कारागार बनाती हैं, यानी प्राइजन को, कैदी को, सॉरी हाँ, प्राइजन कारागार बनाती हैं, nor iron bars a cage, और ना ही लोहे की छड़ें पिंजरा। तो यहाँ पर friends paradox Figure Of Speech है, क्योंकि यहाँ पर भी एक विरोधी बयान हो रहा है, बच्चा और इसमें stone, stone walls and iron bars.
तो फ्रेंड्स नेक्स्ट है थर्ड। थर्ड, थर्ड क्या है? There is no, there is no one so poor, there is no one so poor as wealthy, as wealthy miser. ये कुछ लाइंस हैं तो देखने में भी पढ़ने भी अच्छी लगती हैं। तो friends there is no one so poor as wealthy miser, as wealthy miser, धनवान कंजूस जैसा गरीब कोई नहीं होता। तो फ्रेंड्स आई होप दैट आपको समझ में आ गया होगा। तो इस, इस लाइंस में भी पैराडॉक्स Figure Of Speech है। तो फ्रेंड्स आई होप दैट आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर पुअर और वेल्दी, यहाँ पर अपोजिट यानी कैसे अब्सर्ड, यानी अब्सर्ड स्टेटमेंट है। जहाँ पर एब्सर्ड स्टेटमेंट हो, स्टेटमेंट विच लुक्स एब्सर्ड, जहाँ बेड बे यानी बेतुका बयान विरोधाभासी दिखता हो, वहाँ पर पैराडॉक्स Figure Of Speech होता है। तो आई होप दैट फ्रेंड्स आपको, फ्रेंड्स डियर स्टूडेंट्स और डियर स्टूडेंट्स आपको समझ में आया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching the video और फ्रेंड्स अधिक से अधिक सपोर्ट करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Figure Of Speech के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।